नमस्कार, स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में। बात करते हैं अब तक की बड़ी खबर की। भूकंप के झटकों से थर्राया उत्तर भारत, अलर्ट पर एनडीआरएफ। उत्तर भारत के कई हिस्सों में सोमवार रात भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। भूकंप का केंद्र उत्तराखंड के रूद्रप्रयाग में स्थित था। रूद्रप्रयाग के जिलाधिकारी ने बताया कि रात करीब 10:38 पर आए भूकंप की तीव्रता रिएक्टर पैमाने पर 5.8 मापी गई। भूकंप के झटके करीब 30 सेकंड तक महसूस किए गए। उत्तराखंड में भूकंप के बाद दहशत में आए लोग अपने अपने घरों से बाहर निकल आए। खास तौर पर पर्वतीय जिला उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़ में भूकंप का झटका महसूस किया गया। बाशिंदे अपने घरों से बाहर निकल आए। दिल्ली, एनसीआर, देहरादून, मथुरा, शामली, सहारनपुर और चंडीगढ़ में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए। भूकंप का असर मध्यप्रदेश के उत्तरी अंचल में भी महसूस किया गया। हालांकि इस वजह से किसी भी प्रकार की हानि की सूचना नहीं मिली है। स्थानीय मौसम केंद्र के अनुसार मध्यप्रदेश के ग्वालियर और चंबल अंचल के अलावा कुछ अन्य स्थानों पर भी भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर कहा कि उत्तर भारत के विभिन्न हिस्सों के महसूस किए गए भूकंप के झटकों के मद्देनजर बनी हुई स्थिति का जायजा लेने के लिए अधिकारियों से बात की। मोदी ने एक अन्य ट्वीट में कहा कि प्रधानमंत्री कार्यालय भूकंप के केंद्र रहे उत्तराखंड के अधिकारियों से लगातार संपर्क में बना हुआ है। मैं सभी की सुरक्षा और भलाई की कामना करता हूँ। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने भूकंप के बारे में विस्तृत रिपोर्ट मांगी है। गृह मंत्रालय के एक प्रवक्ता ने बताया कि राष्ट्रीय आपदा मोचन बल को सतर्क कर दिया गया है। और अब नजर डालते हैं सुर्खियों पर। पीओके की जमीन के लिए किराया दे रही है सेना, सीबीआई ने शुरू की जांच। साल भर में सत्यापित करो सभी मोबाइल यूजर्स की पहचान, सुप्रीम कोर्ट। मोदी आरक्षण खत्म करना चाहते हैं मायावती। शशिकला के मुख्यमंत्री पद का शपथ ग्रहण समारोह टला। पाकिस्तान में सुरक्षा गार्ड ने की अफगान राजनयिक की हत्या।